Hello friends, welcome. Friends, अब तक हमने जितना भी पढ़ा वो सब एक Search engine के बेसिक कंसेप्ट को समझने के लिए काफ़ी है। Search engine google तो सभी यूज़ करते हैं, पर और भी Search engine है जैसे duckduckgo और davedavefind, ये दोनों भी Search engine है और ये भी अच्छे Search engine है। फ्रेंड्स, आइए देखते हैं कि Search engine काम कैसे करता है। ओके, तो मान लीजिए हम Search engine में कुछ भी लिखते हैं, जैसे कि मैं लैपटॉप सी लिख देता हूँ, तो कुछ ही सेकंड्स में हमारे पास ढेर सारे रिजल्ट आ चुके हैं। तो ये कैसे आए, आइए देखते हैं, आज हम वही सीखेंगे। तो किसी वेबसाइट की बात करते हैं, जैसे कि अगर मैं विकिपीडिया की बात करूं, ठीक है, तो हम बात कर रहे थे कि इतने थोड़ी सी देर में इतने सारे रिजल्ट Search engine कहाँ से ढूंढ के लाया। ऐसा क्या किया Search engine ने कि इतने सारे रिजल्ट हमारे सामने थोड़ी सी देर में ही आ चुके हैं, कुछ ही सेकंड्स के बाद इतने सारे रिजल्ट हमारे सामने हैं। तो ऐसा क्या किया Search engine ने, आइए वही देखते हैं। तो सबसे पहले मैं किसी वेबसाइट की बात करता हूँ, ठीक है। तो जब किसी वेबसाइट पे आप राइट क्लिक करके उसका पेज सोर्स देखेंगे, व्यू पेज सोर्स पे क्लिक करके, तो आपको ढेर सारे ना लिंक या इसका जो इस वेबसाइट को बनाने के लिए कोडिंग की गई है वो कोड ये है। तो इस वेबसाइट में आपको बहुत सारे लिंक दिखेंगे, ठीक है। तो ये वेबसाइट बहुत और भी बहुत सारे वेब PAGES से कनेक्टेड है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो कोई और पेज खुल जाएगा, ओके, और ये वेब पेज फिर आगे बहुत सारे वेब PAGES से कनेक्टेड है, ठीक है। ऐसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो कुछ और खुल जाएगा। तो ऐसे ये प्रोसेस चलती जाती है किसी भी एक वेबसाइट पे जिसके साथ बहुत सारे वेब PAGES कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो ये इन्होंने कैसे किया, मतलब कि हमने यहाँ पे क्लिक किया तो कोई और चीज़ कैसे खुली। अगर आपको HTML या CSS की थोड़ी सी कोडिंग मालूम है तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसके सोर्स कोड में हम एक लिंक ऐड करते हैं जिसके कारण एक वेब पेज दूसरे वेब पेज से कनेक्ट होता है, ठीक है। तो मान लीजिए ये उस वेब पेज की कोडिंग है, तो ये ये जो टैग है ना ए एच रेफ इक्वल टू, फिर डबल कोट्स में हमने ये लिखा है, ठीक है। तो ये वेबसाइट का नाम लिखा है या कुछ भी लिखा है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ना तो एक वेबसाइट लिंक्ड है इस इस कोड में, ये वेबसाइट उन्होंने लिंक कर रखी है, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देखिए, ये ए एच रेफ टैग के बाद ये डबल कोट्स के अंदर एक लिंक इंसर्ट किया हुआ है, ठीक है। तो इसको कहते हैं सोर्स कोड, किसी वेब पेज में अपना लिंक को इंसर्ट करना, ठीक है। तो एक तो वेब पेज कर, तो Search engine करता क्या है, इन सभी लिंक्स को सोर्स कोड में से सर्च करता है और उनको रखता जाता है और इंडेक्सिंग करने के बाद हमें रिजल्ट शो कर देता है, ठीक है। तो Search engine का काम है, Search engine का काम है इस लिंक को एक्सट्रैक्ट करना, ठीक है। अब ध्यान से समझिए बात को, थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा पर ये इंपॉर्टेंट है। तो Search engine क्या करेगा, सबसे पहले इस लिंक को एक्सट्रैक्ट करेगा, ठीक है, और उसके बाद इन लिंक्स को एक्सट्रैक्ट करता जाएगा, करता जाएगा और हमारे सामने रिजल्ट शो करता जाएगा, ठीक है। और कौन सा लिंक ऊपर आएगा और कौन सा रिजल्ट नीचे शो होएगा, कौन सा रिजल्ट ऊपर शो होएगा, वो आगे बहुत सारी चीज़ें हैं, वो अभी हम नहीं देखेंगे। Search engine ऑप्टिमाइजेशन और भी बहुत चीज़ें, तो वो हम बाद में देखेंगे। तो इस वेबसाइट में ये जो लिंक हमने इंसर्ट किया है सोर्स कोड में, वो हमने ए एच रेफ टैग यूज़ करके किया है। ये ए एच रेफ के अलावा कोई कुछ और भी टैग्स हो सकते हैं, पर समझने के लिए हम ऐसा सोचेंगे, ऐसा एज्यूम करेंगे कि सभी website A H ref tag he use करती हैं, ठीक है। समझने के लिए अभी हम ऐसा एज्यूम करेंगे कि सभी वेबसाइट्स में ए एच रेफ टैग ही यूज़ हुआ है, ओके। अगर मैं किसी और वेबसाइट की बात करूं, जैसे कि ये, अगर मैं इसका सोर्स कोड देखता हूं, इसका सोर्स कोड, तो इस पूरी वेबसाइट में ये ए एच रेफ टैग ही यूज़ किया हुआ है, ए एच रेफ टैग किसी, किसी लिंक को डालने के लिए, ठीक है। तो मान लीजिए अचीव है या कुछ भी है, जैसे कि ये अचीव है या फिर ये यहाँ पे ये व्हाट इफ लिखा हुआ है, तो व्हाट इफ का व्हाट देखो, मैं अगर व्हाट इफ पे क्लिक करूँगा, ठीक है, व्हाट इफ पे अगर मैंने क्लिक किया तो ये तो ये आया, ठीक है, तो हमें ये शो हुआ। तो इन्होंने कैसे किया, तो इन्होंने इसके सोर्स कोड में कुछ ऐसा, तो कुछ ऐसा कुछ किया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये, ये हमारे सामने रिजल्ट शो हुआ, ठीक है। तो ए एच रेफ टैग, तो Search engine क्या करेगा, तो किसी वेबसाइट्स के सोर्स कोड में से फटाफट से इन सबको एक्सट्रैक्ट करके एक जगह पे रखता जाएगा और उनकी इंडेक्सिंग करेगा और फिर हमें रिजल्ट शो करेगा। तो वो कैसे करेंगे हम, अभी हम वही देखेंगे।
तो अगर आप अभी तक कंफ्यूज हो रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ कितनी देर से, अभी आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी दो तीन मिनट में, ठीक है। तो ये जो सी कोडिंग कर रखी है, तो ये कोडिंग कर रखी है html में, html और css की कोडिंग है ये, ठीक है, और बीच में जावास्क्रिप्ट वगैरह की भी होगी, पर तो ये कोडिंग html में है, ठीक है। तो मैं आपको एक छोटा सा वेब पेज की कोडिंग करके दिखाता हूँ। अगर आपको एच टी एम, अगर आपको अब तक समझ में आ चुका है तो आप एक दो मिनट की वीडियो को स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो html की कोडिंग के लिए मैं नोटपैड में ही कर देता हूँ html की कोडिंग, ठीक है। तो html की कोडिंग करने के लिए ना हम टैग्स यूज़ करते हैं, एक होता है ओपनिंग टैग, एक होता है एंडिंग टैग, ठीक है। तो html की कोडिंग हम html की कोडिंग हम इन दोनों टैग्स के बीच में करते हैं। इससे पता चल रहा है कि हमारा html का कोड इसके बाद स्टार्ट हो चुका है और इससे पता लग रहा है कि हमारा html का कोड यहाँ पे ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो उसके बाद हम html की कोडिंग में यूज़ करते हैं हेड टैग और यूज़ करते हैं हम बॉडी टैग। ओके, इससे पता लग रहा है कि हमारा html का कोड इसके बाद स्टार्ट होगा और यहाँ पे ख़त्म होगा। और हेड टैग से पता लगता है कि हमारा html का हेड टैग यहाँ से स्टार्ट है और यहाँ से ख़त्म है, ठीक है। तो हम किसी भी html की कोडिंग करते हुए ये सब टैग्स सबसे इंपॉर्टेंट टैग्स होते हैं, ठीक है। इन टैग्स के अंदर ही हम कोडिंग करते हैं, ठीक है। तो अब बात आती है कि एस हेड टैग के अंदर हम क्या लिखते हैं, ठीक है। हम मान लो कोई भी वेबसाइट खोलते हैं तो उसके यहाँ पे जो चीज़ लिखी आती है ना, यहाँ पे, यहाँ पे जैसे कि ये davedavefind, यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे टाइटल में davedavefind ये लिखा आ रहा है, ऐसा क्यों लिखा आ रहा है, तो हेड टैग के अंदर हम लिखते हैं जो कि हमें शो हो रहा है। जैसे मैं आपको लिख के दिखाता हूँ, ठीक है। तो हेड टैग के अंदर हम लिखते हैं जैसे टाइटल, टाइटल ऐड करते, हेड टैग के अंदर हम टाइटल टैग यूज़ करते हैं। अभी आपको समझ में आ जाएगा, ये वैसे ही मैं आपको थोड़ा सा एक दो मिनट का बता रहा हूँ। तो हमने अपने वेब पेज का टाइटल रखा है वेब पेज, ठीक है। उसके बाद बॉडी टैग के अंदर हम यूज़ करते हैं जो कुछ भी हमारे वेब पेज के ऊपर लिखा होता है, ठीक है। तो उसके लिए हम यूज़ कर लेते हैं बी टैग। बी टैग का मतलब होता है हमने किसी चीज़ को बोल्ड करना हो। मान लीजिए जब हम कोई वेबसाइट देखते हैं तो कुछ चीज़ें हमें बोल्ड दिखती हैं, जैसे मल्टीप्लेयर ऑनलाइन बैटल अरीना, तो ये लिखा हुआ है ना, थोड़ा बोल्ड में लिखा हुआ है, तो इसको इन्होंने ऐसा बोल्ड में लिखने के लिए body tag use, bold tag use किया हुआ, ठीक है। तो इससे बोल्ड हो जाती हैं चीज़ें, ठीक है। इसमें लिख देता हूँ मैं दिस इज, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने ये लाइन लिख दी, ठीक है, this is very simple web page, ठीक है, कंटेन्स लिंक ऑफ फेसबुक, ठीक है, या कुछ भी लिख दो, एक किसी वेब पेज में ये शो होगा, ठीक है। तो मैं इसको सेव करता हूँ, वेब पेज डॉट, तो यहाँ पे मैं extension S T dot S T M L रखूँगा, ठीक है। तो, तो this is very simple web page contain link of Facebook. अब मैंने यहाँ पे अपने वेब पेज में एक लिंक डालना है फेसबुक का, ठीक है। मान लीजिए मैं ऐसा हो, मैं इस पे लिंक ऑफ फेसबुक पे क्लिक करूँ, फेसबुक पे क्लिक करूँ और फेसबुक का शो हो, ठीक है, तो फेसबुक ओपन हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ ए एच रेफ टैग, ठीक है। तो आइए देखते हैं उसको कैसे यूज़ करते हैं हम, ठीक है। तो, तो उसके लिए ना हम यहाँ पे एंकर टैग यूज़ करते हैं, anchor, A N C H O R, anchor tag. तो वो कैसे यूज़ करते हैं, एंकर टैग यूज़ करने के लिए हम उसका ए, ए एच रेफ, ठीक है, इक्वल टू में डबल कोट्स में हम लिंक ऐड कर देते हैं कि हमने क्या, हमने किस चीज़ का लिंक डालना है अपनी वेब पेज में या अपनी वेबसाइट में, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने ओके, तो ये, ये था इस वेब, ये ए एच रेफ टैग की ओपनिंग थी, ठीक है। तो opening tag, H T M L की ओपनिंग टैग बहुत सिंपल थी, पर ए एच रेफ टैग की ओपनिंग में हम वेबसाइट का लिंक भी इंसर्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हम यहाँ पे वो चीज़ लिखते हैं जिसके, जिस वर्ड के अंदर हमने ये लिंक को छुपाना है, ठीक है। मान लीजिए मैंने छुपाना है फेसबुक वर्ड के अंदर ये लिंक, ठीक है। और उसके बाद हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस एच रेफ टैग को क्लोज कर देंगे, एंकर टैग को हम क्लोज कर देंगे, ठीक है।
इसकी क्लोजिंग हम ए से करते हैं, ठीक है। तो इसको मैं सेव कर लेता हूँ, ठीक है। इसको मैंने सेव किया और अब इसको देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे फेसबुक का लिंक भी आ चुका है, ठीक है। अब मैं इसका सोर्स कोड देखता हूँ, अगर व्यू पेज सोर्स, ठीक है। तो हमने जो कोडिंग की थी वो सेम टू सेम आ चुकी है, ठीक है। हमने ये कोडिंग की थी एक सिंपल सा वेब पेज बनाने के लिए, हमने ये कोडिंग की थी, ठीक है। तो अब क्या होता है कि Search engine क्या करता है, जिस चीज़ से रिलेटेड हमने कोई चीज़ सर्च करी है वो उस चीज़ से रिलेटेड लिंक सर्च करता है और उन्हें एक्सट्रैक्ट करता है, उन्हें अपनी मेमोरी के अंदर रखता जाता है, फिर उनकी इंडेक्सिंग करता है और फिर हमारे सामने रिजल्ट शो होते हैं, ठीक है। ये तो था कि Search engine काम कैसे करता है, ठीक है। और ये तो अब फ्रेंड्स, अब मेन बात कि हमारा, हम क्या कोडिंग करें python में, कि आ, क्या कोडिंग करें python में कि हमारे सोर्स कोड में से python का कोड इस वेब, इस किसी भी लिंक को एक्सट्रैक्ट करे। ओके, तो अब हम वही देखेंगे। तो जितना भी हमने अब तक python में पढ़ा, अगर आपने वो अच्छे से पढ़ा है तो आप आसानी से कर सकते हैं जो मैं, जो भी मैंने आपको सिखाया वो यूज़ करके। तो फिर भी हम इसको देखते हैं हम कैसे करेंगे। मैंने अपनी python शेल खोल लिया और अब हम इसमें कोडिंग करेंगे ये उस चीज, अपना लिंक को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मान लीजिए हमने जो अभी कोडिंग की इस वेब पेज पे या और भी वेब पेज पे जो कोडिंग होती है, तो उसमें ए एच रेफ टैग से पहले बहुत कुछ होगा वेब पेज पे, ए एच रेफ टैग के बाद बहुत कुछ होगा वेब पेज पे, डबल कोट्स बहुत सारे दिखेंगे आपको। अगर ए एच रेफ टैग नहीं भी है तो भी बहुत सारे डबल कोट्स दिखेंगे आपको और बहुत कुछ दिखेगा आपको। पर हमने जो करना है वो ये है कि ए एच रेफ टैग है ना जो, उसके बाद वाले जो दो डबल कोट्स हैं उनके बीच वाली चीज को एक्सट्रैक्ट करना, उनके बीच वाली चीज को फाइंड करके प्रिंट करवाना, उसको एक्सट्रैक्ट करना, ठीक है। ऐसे ही जितनी भी ए एच रेफ टैग है उनके बाद जो डबल कोट स्टार्ट है उन डबल कोट्स के बीच में जो चीज लिखी है हमें उसे एक्सट्रैक्ट करना, उसे प्रिंट करना, ठीक है। तो ये हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो हम उस, उसके लिए जो भी हमने फाइंड ऑपरेटर या कुछ भी यूज किया है वो सब यूज होगा, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डबल कोट की पोजीशन को फाइंड करेंगे जो ए एच रेफ के बाद है। ए एच रेफ के बाद है, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि डबल कोट्स बहुत सारे दिखेंगे आपको किसी वेब पेज की कोडिंग में, जैसे कि ये ए डबल कोट्स तो आपको बहुत जगह दिखेंगे, बहुत जगह। ए एच रेफ टैग नहीं भी होगा तो भी। और एक और बात, जरूरी नहीं है ए एच रेफ टैग ही यूज होता है, एंकर टैग ही यूज होता है किसी वेब, किसी अपने वेबसाइट को लिंक करने के लिए। और भी टैग हो सकते हैं, ये ए नहीं हो सकता, ए बड़ा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पर हम ऐसा समझने के लिए अज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो मैंने आपको एक वेबसाइट ऐसी भी दिखाई थी जिसमें ए एच रेफ टैग ही यूज हो रखा था, ये उस वेबसाइट का सोर्स कोड है। तो अब हम चाहते हैं, हम ऐसा कोड प्रिंट करना चाहते हैं जिससे ए एच रेफ टैग के बाद वाले स्टार्ट स्टार्टिंग वाले डबल कोट की पोजीशन फाइंड हो, ठीक है, और जो स्टार्टिंग वाला डबल कोट है इसकी पोजीशन के बाद से स्टार्ट करते हुए इस डबल कोट की पोजीशन फाइंड हो, और हम फिर ये प्रिंट करवाएंगे, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे देखते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमने इस डबल कोट की पोजीशन फाइंड करनी है, ठीक है। तो उसके लिए हम चाहते हैं ए एच रेफ टैग के बाद जो डबल कोट हो हम उसी की पोजीशन फाइंड करें, ठीक है। क्योंकि डबल कोट तो बहुत सारे होते हैं किसी वेब पेज में, तो हम चाहते हैं कि ए, क्योंकि ए एच रेफ टैग के बाद वाले डबल कोट्स के अंदर ही हमारा लिंक है, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपनी कोडिंग, ठीक है। मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ स्टार्ट टैग या स्टार्ट लिंक या कुछ भी, ठीक है। तो मैं स्टार्ट लिंक का मैंने एक वेरिएबल बनाया, ठीक है। तो मैं इस वेरिएबल में क्या करूंगा, ए एच रेफ टैग की angle bracket a href इस टैग की पोजीशन को मैं इस वेरिएबल में स्टोर करवाऊंगा, ठीक है। तो मैं उसके लिए यूज करता हूँ फाइंड ऑपरेटर। तो फाइंड ऑपरेटर हम कैसे यूज करते थे? फाइंड ऑपरेटर यूज करने के लिए सबसे पहले तो हम उस वेरिएबल का नाम लिखते थे जिस वेरिएबल के अंदर हमारा कंटेंट हो, ठीक है। तो मान लीजिए हमने एक पेज के अंदर अपना पूरी वेब पूरी वेब की कोडिंग हमने लिख रखी है, ठीक है। तो सबसे पहले पेज, ठीक है, तो उसके डॉट फाइंड लिखते थे फिर हम, ठीक है। उसके बाद हम पैरेंथेसिस में स्ट्रिंग्स यूज करते थे। स्ट्रिंग्स आप डबल डबल कोट्स भी यूज करते हैं, सिंगल भी, ठीक है। तो मुझे क्या इसकी पोजीशन फाइंड करनी है, इसकी, ठीक है। तो मैं इसी को ही कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब जो ए एच रेफ टैग की पोजीशन है वो इस पेज में प्रिंट हो चुकी है। इस पेज इस पेज में इस पेज इस स्टार्ट लिंक के वेरिएबल में ए एच रेफ टैग की पोजीशन से स्टोर हो चुकी है, ठीक है।
तो अब मैं चाहता हूँ जो से ये वाला डबल कोट है ना, इसकी पोजीशन हम फाइंड करें, ठीक है। तो हमने ये वाली पोजीशन क्यों फाइंड करी ए एच रेफ टैग की, क्योंकि हम ए एच रेफ टैग की पोजीशन के बाद वाला जो डबल कोट है हम उसको ही फाइंड करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने आपको पुरानी वीडियो में बताया था कि वो हम कैसे करते हैं, हम वही वाला मेथड यूज़ करेंगे, ठीक है। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ स्टार्ट यूआरएल का या स्टार्ट लिंक, ठीक है, स्टार्ट कोट, ठीक है। तो अब मैं इसमें क्या करूँगा, अब मैं इसमें इस डबल कोट की पोजीशन को फाइंड करूँगा, ठीक है। तो उसके लिए मुझे फाइंड ऑपरेटर तो लगाना ही पड़ेगा, और मुझे फाइंड किस में से करनी है पोजीशन, इस पेज वेरिएबल में जो कंटेंट लिखा है उसमें से, ठीक है। तो पेज वेरिएबल भी यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो पेज डॉट फाइंड, इतना कोड तो हमारा सेम रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम वो लिखेंगे, इसकी पोजीशन फाइंड करनी है, ठीक है, इसकी पोजीशन फाइंड करनी है तो हम डबल कोट की पोजीशन फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ सिंगल कोट इसलिए यूज़ किया क्योंकि मुझे बीच में डबल कोट की पोजीशन फाइंड करनी थी, ओके। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, कोमा डाल के हम वो नंबर वो लिखेंगे, इसकी पोजीशन लिखेंगे, क्योंकि हम इसकी पोजीशन के बाद वाले डबल कोट की पोजीशन फाइंड करना चाहते हैं, ओके। तो मैं यहाँ पे इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन को मैंने इस वेरिएबल के अंदर स्टोर करवा लिया है, ठीक है। तो मैं इसकी पोजीशन लिख लूँगा यहाँ पे। अगर आप पुरानी वीडियोस को भूल चुके हैं आप उन्हें फिर से देख लीजिए, क्योंकि वही कंसेप्ट यूज़ कर रहे हैं। अगर आप भूल भी चुके हैं तो कोई बात नहीं, मैं यही इसी वीडियो में आपको समझा दूंगा दोबारा से, ठीक है। तो अब इसकी पोजीशन स्टार्ट कोट के वेरिएबल में स्टोर हो चुकी है, ठीक है। तो उसके बाद हम इस डबल कोट की पोजीशन को फाइंड करना चाहते हैं, ठीक है। तो आइए वो भी कर लेते हैं। हम एक नया वेरिएबल बना लेते हैं एंड कोट, ठीक है। तो अब मुझे इस डबल कोट की पोजीशन फाइंड करनी है, ठीक है, जो कि पेज नाम के वेरिएबल में है। तो, तो पेज तो लिखना पड़ेगा, ठीक है, और पोजीशन फाइंड करनी है उसके लिए डॉट फाइंड ऑपरेटर भी लगाना पड़ेगा। उसके बाद हमने पोजीशन भी डबल कोट की लिखनी है, ठीक है, तो ये भी तो डबल कोट भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इतना कोड तो हमारा सेम था, तो हमने इसके बाद वाले डबल कोट की पोजीशन फाइंड करनी है, ठीक है। अगर मैं इस डबल कोट की पोजीशन किस में है, स्टार्ट कोट में, स्टार्ट कोट नाम के वेरिएबल में पड़ी है, ठीक है। तो मैं अगर इस वेरिएबल का नाम लिख दूं यहाँ पे ठीक है, अगर मैं इस वेरिएबल का नाम लिख दूं तो ये क्या करेगा, तो यहीं से पोजीशन फाइंड करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। स्टार्ट कोट नाम के वेरिएबल से पोजीशन फाइंड करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। स्टार्ट कोट की पोजीशन कहाँ है, यहाँ पे पड़ी है, तो इसी पोजीशन से वो डबल कोट की पोजीशन को फाइंड करना स्टार्ट कर देगा और फिर से वो यही पोजीशन दे देगा जो कि हम पहले ही पहले ही सर्च कर चुके हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसकी पोजीशन को एक बढ़ा देंगे प्लस वन, ये एक लॉजिक है जो हमने यूज़ किया है, ठीक है। और ये मैंने आपको पुरानी वीडियो में भी बताया था, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, हमारे पास ये पोजीशन आ गई, ये पोजीशन आ गई, ठीक है। अब मैं एक वेरिएबल बनाऊंगा और इस स्ट्रिंग्स की इस वैल्यू को स्टोर करवा लूंगा, ठीक है। वो भी मैंने आपको बताया था, फिर से देख लेते हैं, ठीक है। तो पेज, तो उसके लिए हम क्या करते थे, ये वाली ब्रैकेट्स यूज करते थे, ठीक है। और इस वाली इन ब्रैकेट्स के बीच में हम एक कोलन साइन यूज करते थे और कोलन के लेफ्ट साइड पे हम उसकी स्टार्टिंग पोजीशन और राइट साइड पे उसकी एंडिंग पोजीशन को लिखते थे और उन स्टार्टिंग और एंडिंग पोजीशन के बीच वाला सारा स्ट्रिंग स्ट्रिंग वैल्यू हमारे हमारे स्टोर हो जाती थी वेरिएबल में, ठीक है। तो इस वेरिएबल में हम इसकी स्टार्टिंग पोजीशन क्या है, ठीक है, इसकी स्टार्टिंग पोजीशन, इस स्टार्टिंग पोजीशन हमारे लिंक की क्या है, ये डबल कोट, ठीक है। तो हम इसको प्रिंट करवाना चाहते हैं ना, इसको, ठीक है। तो इसकी पोजीशन, इस डबल कोट की पोजीशन को लिखते हैं सबसे पहले तो, ठीक है। इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन हमारे पास पड़ी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे पड़ी है, ठीक है। हमने इसको लिख दिया। तो मैंने आपको बताया था जब भी हम ऐसे प्रिंट करवाना चाहेंगे स्ट्रिंग्स में से तो स्टार्टिंग पोजीशन से स्टार्ट हो जाता था प्रिंट करवाने के लिए, ठीक है। तो हम ऐसा नहीं चाहते कि स्टार्टिंग पोजीशन से स्टार्ट हो प्रिंट करवाना, तो हम चाहते हैं कि डब्ल्यू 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 डॉट से प्रिंटिंग होना स्टार्ट हो, डबल कोट से स्टार्ट ना हो। तो हम क्या करेंगे, पोजीशन हमें पता है डबल कोट के बाद वाली पोजीशन से ही हमारा लिंक स्टार्ट होगा, ठीक है। तो हम प्लस वन यूज कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम सेमी कोलन के राइट साइड पे हम उसका आ, हम उसकी एंडिंग पोजीशन लिखते थे। तो एंडिंग पोजीशन, एंडिंग पोजीशन इसकी पोजीशन, इसकी पोजीशन कहाँ पड़ी है, इस एंड कोट नाम के वेरिएबल में, ठीक है। तो उस एंड कोट नाम के वेरिएबल में इसकी पोजीशन पड़ी है, ठीक है। तो हमने ये भी पढ़ा था एंडिंग पोजीशन माइनस वन प्रिंट होके मिलती थी हमें। मान लीजिए अगर हमारी एंडिंग पोजीशन ये होती थी, ये डबल कोट वाली होती थी, डबल कोट वाली पोजीशन हमारी एंडिंग पोजीशन है, तो एंडिंग पोजीशन से जो एक पोजीशन पहले है ना एम तक, मतलब कि जहां हमारा लिंक खत्म हो रहा है, तो वहीं तक हमें प्रिंट देता था, जैसे कि मैंने आपको पुरानी वीडियोस में भी बताया था, ठीक है।
तो ये हमारा कोड बन चुका है, ये हमें ये वाला लिंक एक्सट्रैक्ट करके दे देगा। आइए देखते हैं, इसको प्रिंट करवा के देख लेते हैं। ठीक है, मैंने इसको सेव कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे। लिंक इसको रन करता हूँ मैं www.facebook.com। ठीक है, तो हमने सीखा कि हम लिंक कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं किसी वेबसाइट के सोर्स कोड में से। तो अब बात ये आती है कि ऐसा हम, ऐसा कितनी बार हमें कोड लिखना पड़ेगा कि हमें ढेर सारे लिंक एक्सट्रैक्ट हो जाएं। ठीक है, उसके दो तरीके हैं, ढेर सारे लिंक एक्सट्रैक्ट करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो यह है कि आप इस कोड को बार बार लिखते जाइए, ठीक है, या फिर आप इस कोड को copy paste copy paste copy paste copy paste करते जाइए करते जाइए करते जाइए। ठीक है, तो ऐसा करना ठीक नहीं होगा। तो उसके लिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में हम एक कंसेप्ट यूज़ करते हैं, उस हम कंसेप्ट यूज़ करते हैं लूप्स का या प्रोसीजर का, प्रोसीजर ये सब कंसेप्ट यूज़ करते हैं जिससे हमारा कोड बार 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 रन होता है। ठीक है, तो हम आगे वाली वीडियोस में वही सीखेंगे। ठीक है, कि हम एक कोड को कैसे चलाएं बार बार, हम if if else बहुत सारे कंसेप्ट देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। और मैं आने वाली वीडियोस में आपको दो चार वीडियोस के बाद हम गेम बनाना स्टार्ट करेंगे अपनी, और ये प्रोसीजर हमारा चलता रहेगा कि हम ऐसे लिंक्स को बार बार लूप्स कैसे चलाएं, ये सब चलता रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना और शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching this video.